हिंदू पौराणिक कथाओं में हनुमान जी को सबसे बलशाली और ताकतवर देवता माना जाता है। हनुमान जी को भगवान शिव का अवतार भी माना जाता है। हनुमान जी की लाइफ से जुड़ी कुछ रोचक घटनाएँ और तथ्य जानेंगे। भगवान राम जब अपने मनुष्य रूपी शरीर को त्याग कर बैकुंठ वापस जाने की तैयारी कर रहे थे तो उन्हें लगा हनुमान जी उन्हें नहीं जाने देंगे, इसलिए उन्होंने अपनी अंगूठी पाताल लोक में गिरा दिया और हनुमान जी से उसे ढूंढ कर लाने को कहा। हनुमान जी अंगूठी ढूँढने पाताल लोक सरयू चले गए। इस बीच श्री रामचंद्र जी ने सरयू नदी में डुबकी लगाकर अपने मनुष्य रूपी शरीर का त्याग कर दिया था। महावीर हनुमान केवल रामायण काल में ही मौजूद नहीं थे, परंतु वे महाभारत में भी उपस्थित थे। महाभारत काल में अर्जुन के रथ पर अपने चित्रित ध्वज के रूप में कुरुक्षेत्र के युद्ध के मैदान में भी वो उपस्थित थे। धर्म ग्रंथों के अनुसार वीर हनुमान जी को अमरता का वरदान प्राप्त है। वो आज भी पृथ्वी पर अज्ञात रूप से रहते हैं। अयोध्या वनवास के बाद एक दिन माता सीता को लगा कि हनुमान जी ने हमारे लिए बहुत कुछ किया। सबसे पहले श्री राम का संदेश लेकर अशोक वाटिका वो पहुँचे थे। तो माता ने सी, माता सीता ने यह सोचा क्यों ना हनुमान जी को खाने पर बुलाया जाए। उन्होंने अपने हाथ से हनुमान जी के लिए खाना बनाया और पूरे महल में कहला दिया कि पहले मेरा पुत्र हनुमान खाएगा, उसके बाद अन्य लोग खाएँगे। उसके बाद हनुमान जी आए और माता ने उनके लिए खाना परोसा। उन्होंने सारा खाना खा लिया। माता सीता ने उनके लिए दोबारा खाना बनाया, परंतु हनुमान जी का पेट नहीं भरा। उनका बनाया हुआ सारा खाना खत्म हो चुका था। हनुमान जी का पेट नहीं भरा था। सीता रामचंद्र जी के पास गई और अपनी समस्या बताई। रामचंद्र जी ने तुलसी का पत्ता सीता को देते हुए कहा, ये दो हनुमान जी को। हनुमान जी ने जैसे ही तुलसी का पत्ता मुँह पर डाला, उनका पेट भर गया। इस पर हनुमान जी ने कहा, माता, पहले ही दे देते तो मेरा पेट भर जाता और आपको इतना कष्ट ना होता। सीता ने कहा, पेट चाहे तुलसी के पत्ते से भरा हो, मुझे खुशी है कि मैंने अपने पुत्र के लिए अपने हाथ से खाना बनाया।
ये भी माना जाता है कि हनुमान जी और भीम भाई थे। एक बार भीम को अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। हनुमान जी वृद्ध वानर के भेष में एक जगह बैठ गए। तभी भीम वहाँ से गुजर रहे थे। उन्होंने कहा, आपकी पूंछ मेरे रास्ते पर आ रही है, आप इसे हटा दें। वृद्ध वानर ने कहा, हिम्मत है तो आप ही पूंछ हटा दो। भीम को बहुत गुस्सा आया। उन्होंने पूंछ को उठाना चाहा, परंतु नहीं उठा पाए। भीम जान गए, ये कोई साधारण वानर नहीं है, और हाथ जोड़कर अपना परिचय देने को कहा। हनुमान जी अपने असली रूप में आ गए और हनुमान जी ने उन्हें अपनी ताकत पर घमंड न करने की शिक्षा दी और इस प्रकार दोनों भाई का भी मिलाप हुआ। श्री संकट मोचन मंदिर वाराणसी, उत्तर प्रदेश में स्थित है। इस मंदिर के चारों ओर एक छोटा सा वन है। ऐसा मानता है कि हनुमान जी की यह मूर्ति गोस्वामी तुलसीदास के तप एवं पुण्य से प्रकट हुई स्वयंभू मूर्ति है। प्राचीन हनुमान मंदिर कनॉट प्लेस, न्यू दिल्ली। हिंदू मान्यता के अनुसार पांडवों में द्वितीय भीम को हनुमान जी का भाई माना जाता है। दोनों ही वायुपुत्र कहले कह, कहे जाते हैं। इंद्रप्रस्थ की स्थापना के समय पांडवों ने इस शहर में पांच हनुमान मंदिर का की स्थापना की। ये मंदिर उन्हीं पांच में से एक है। माना जाता है कि वाल्मीकि के अलावा भगवान हनुमान ने भी रामायण लिखी थी। कहते हैं कि वो जिस गुफा में रहते थे उन्होंने रामायण का नया स्वरूप लिखा था। हनुमान धारा चित्रकूट उत्तर प्रदेश के सीतापुर नामक स्थान से थ्री मील दूर पर्वतमाला के मध्य भाग में यह हनुमान मंदिर स्थापित है। पहाड़ के सहारे हनुमान जी की एक विशाल मूर्ति में ठीक सिर पर जल के दो कुंड हैं, जो हमेशा जल से भरे रहते हैं। उनमें से निरंतर पानी बहता रहता है। इस धारा का जल हनुमान जी को स्पर्श करता हुआ बहता है, इसलिए इसे हनुमान धारा भी कहते हैं। कहा जाता है कि एक दिन हनुमान जी ने श्री राम से कहा, हे भगवान, मुझे ऐसा कोई स्थान बताइए जहाँ लंका दहन से उत्पन्न मेरे शरीर का ताप मिट सके। तब भगवान श्री राम ने हनुमान जी को यह स्थान बताया था।
जामनगर गुजरात का एक शहर है। सन उन 1540 में जामनगर की स्थापना के साथ ही स्थापित यह हनुमान मंदिर बहुत ही चमत्कारिक माना जाता है। यहाँ पर 1964 से श्री राम धुनी की जय जाप लगाकर चलता आ रहा है, जिस कारण इस मंदिर का नाम Guinness book of world record में शामिल किया गया। तो ये थे कुछ अमेजिंग तथ्य और घटनाएँ जो भगवान हनुमान से जुड़ी हुई थी। तो कैसा लगा आपको यह मोटिवेशनल और एजुकेशनल वीडियो? मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो में। Thank you very much.